एक एग्जांपल और देखते हैं, इसमें क्या है कि find maximum and minimum number from an array. अब एक एरे रहेगा और उसमें जो डेटा है तो उसमें से हमें क्या फाइंड करना है कि उस एरे में जो एलिमेंट है जितने सारे, उसमें सबसे मिनिमम कौन सा है और सबसे उसमें जो मैक्सिमम कौन सा है। तो इसके लिए हम क्या अप्रोच मतलब यूज़ करेंगे कि सपोज़ कि हमारे पास बहुत सारे नंबर हैं, जैसे हमारे पास नंबर हो गया three six eight two six nine. हम इसमें कैसे डिसाइड करेंगे कि कौन सा मिनिमम है और कौन सा मैक्सिमम है, क्योंकि कोई भी प्रोग्राम हमें सबसे पहले हमें लॉजिकली मतलब सोचना है कि आखिर इसको हम कैसे कंपेयर करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे ताकि हम प्रोग्राम में इम्प्लीमेंट कर सकें। तो कोई भी प्रोग्राम पहले लॉजिकली हमें उसका सोचना है कि कैसे हम कर सकते हैं, फिर हम प्रोग्राम लिखेंगे। तो अब यहाँ पे एक अप्रोच क्या हो सकते हैं, हो सकता है कि यहाँ पे थ्री है, तो इसको सपोज़ कि मैंने पहले से ही कंसीडर कर लिया कि ये हमारा एक नंबर आ गया, या तो मीन हम कंसीडर कर सकते हैं या मैक्स कंसीडर कर सकते हैं। जस्ट एग्जांपल कि सपोज़ कि मैंने मान लिया मिनिमम में थ्री, यानी कि जो सबसे जो छोटा एलिमेंट है इसमें हमने इसको थ्री को कंसीडर कर लिया। अब क्या कर रहे हैं, इसको इससे कंपेयर करेंगे और अगर ये जो नंबर जो, जो पहले छोटा है जिससे कंपेयर कर रहे हैं उससे अगर छोटा है तो जाहिर है कि ये जो नंबर है मतलब सही ही है, क्योंकि ये जो सिक्स है नंबर ये क्या हो गया, इससे बड़ा है और ये थ्री है तो यानी कि ये छोटा है, तो हम कुछ नहीं करेंगे। अब फिर इसको इससे करेंगे तो यहाँ पे कंपेयर करेंगे तो फिर यही छोटा रह गया तो सही है, और फिर इसको इससे करेंगे। अब इस बार जब कर रहे हैं तो जो नया वाला जो नंबर है ये खुद इससे छोटा है, ओके। तो हमें क्या हुआ कि अभी जो नंबर हमने कंसीडर कर रखा था, जैसे तो यहाँ पे हमने कंसीडर क्या कर रखा था कि थ्री इज़ द मिनिमम, लेकिन अब एक ऐसा नंबर मिला जो थ्री से भी छोटा है, तो अब हम क्या करेंगे कि इस थ्री को डिलीट कर देंगे और ये टू वाला इसमें असाइन कर देंगे। अब फिर है, अब फिर इसको सिक्स से कंपेयर करेंगे कि two is less than six, yes correct, तो कुछ नहीं, फिर नाइन से, तो यानी कि सबसे छोटा आ गया हमारा टू, तो इस तरह से टू इसमें स्टोर हो गया। उसी तरीके से अब मैक्स फाइंड करना हो तो मैक्स कैसे फाइंड करेंगे कि फिर से हमने कंसीडर कर लिया कि थ्री जो है इसमें सबसे मैक्स है। अब अगर तीन से कोई भी बड़ा नंबर मिला तो हम क्या कर, कंसीडर कर लेंगे कि अच्छा ये बड़ा है तो उसको अपडेट कर देंगे सेम वे में।
तो थ्री अब इसको कंपेयर किया हमने सिक्स से, तो इससे क्या पता चल रहा है कि थ्री और सिक्स में बड़ा कौन है, सिक्स, तो यानी कि थ्री डिलीट कर दिया हमने, सिक्स कर दिया। फिर सिक्स को एट से कंपेयर किया तो पता चला जो नया वैल्यू है एट, ये खुद बड़ा है, तो फिर सिक्स को डिलीट कर दिया हमने, एट रख दिया। एट को टू से कंपेयर किया, नहीं तो टू छोटा है तो हमें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, क्यों, क्योंकि हमें सबसे इसमें मैक्स फाइंड करने हैं। फिर एट को सिक्स से किया तो यहाँ भी हमें कुछ नहीं, क्योंकि एट हमारे पास ऑलरेडी मैक्सिमम है। इसको नाइन से किया, हाँ यह नया वाला नंबर कैपिटल ज़्यादा बड़ा है तो इसको नाइन से अपडेट कर देंगे। तो अब अगर हम देखते हैं तो मिनिमम में टू आ गया जो कि सबसे छोटा नंबर है, और नाइन जो सबसे बिगेस्ट नंबर है ये हमारा मैक्स में स्टोर हो गया। तो इसी को हम प्रोग्राम में इम्प्लीमेंट करेंगे। तो अब उसको कैसे करेंगे कि ये हमारा क्या हो गया, एक एरे हो गया, एरे हो गया। अब इसको जो हमने के जो ये हमारा क्या है, इसका इंडेक्स नंबर क्या है, zero one two three four five, जो भी यहाँ पे लास्ट तक। तो हमने यहाँ पे क्या किया था कि ये जो शुरू वाला जो नंबर है, यानी कि मीन में अगर बात करूँ तो अगर इस एरे का नंबर ले लूँ कि एरे अगर नेम दे दूँ, इस जो भी सीरीज है इसका नेम मैंने एरे दे दिया, तो इसमें मैक्स में और मीन में यानी कि दोनों में हमने एक सिम एक ही वैल्यू हम असाइन कर सकते हैं। जैसे हमारे पास फाइव है, A is equal to B is equal to five, तो यानी कि ये क्या होगा कि ए में और बी में दोनों में हमारा पाँच असाइन हो जाएगा। तो सेम वे में हम ऐसा भी कर सकते हैं। तो एरे ऑफ ज़ीरो, तो यानी कि हमने क्या किया है कि एरे ऑफ ज़ीरो जो एलिमेंट है थ्री, ये हमने मैक्स में भी स्टोर कर दिया, मीन में भी स्टोर कर दिया। अब जब जब अब इस एक एक को नंबर हम लेते जाएंगे और इससे कंपेयर करते जाएंगे और उसके कंपेयर करते हैं, अगर मैक्स है तो हम कंपेयर करते जाएंगे, अगर कोई भी नया वाला नंबर अगर जो जिससे कंपेयर कर रहे हैं अगर बिगेस्ट हुआ तो उसको हम रिप्लेस कर देंगे। अब ये क्लियर, अब इसी को हम इम्प्लीमेंट करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया कि एरे लिया हमने, यहाँ पे two six seven eight three, ये टोटल हमारे पास एलेवन नंबर है। यहाँ पे मैंने साइज नहीं दिया, साइज भी दे सकते हैं, ऑलरेडी पता है हमें। यहाँ पे मीन और मैक्स दो वेरिएबल लिया और यहाँ पे क्या किया, एरे ऑफ ज़ीरो, यानी कि ये जो एरे ऑफ ज़ीरो यानी कि कौन सा टू, ये मीन में भी आ गया मैक्स में भी आ गया। अब क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे फॉर लूप एक यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे फॉर लूप क्या हो रहा कि ज़ीरो से लेके एलेवन तक, क्योंकि हमारा जो साइज़ है एरे का साइज़ एलेवन है, हम कुछ भी मतलब यहाँ पे जितना हमें ने दिया है वो हमें पता होना चाहिए, अगर नहीं है तो हम साइज़ ऑफ ऑपरेटर का यूज़ कर सकते हैं जिससे हमें पता चल जाएगा।
कि उसका साइज़ क्या है, लेकिन फिर वो डायरेक्ट वो नंबर नहीं मिलता है क्योंकि वो साइज़ ऑफ इंटीजर मतलब बाइट में देता है। यानी कि एरे का साइज़ अगर 11 है तो यानी कि इसका जो साइज़ आएगा 44 बाइट्स। तो हमें पता होना चाहिए कि इंटीजर है तो फिर उसका हम साइज़ ऑफ इसका निकालेंगे 44 बाइट डिवाइड बाई 4 कर देंगे तो भी हमारा 11 आ जाएगा। तो वो भी कर सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट हम नंबर दे सकते हैं फ़िलहाल के लिए। तो यहाँ पे अब क्या हुआ, I zero I less than eleven, क्योंकि ये इंडेक्स कहाँ से जाएगा ज़ीरो टू टेन और आई प्लस प्लस। अब क्या हो गया, इसके बॉडी में हमने क्या किया कि इफ़ एरे ऑफ आई, यानी कि एरे ऑफ आई, एरे अभी आई कितना है ज़ीरो, अभी आई फर्स्ट टाइम ज़ीरो है, तो जब ज़ीरो आया तो यहाँ पे एरे ऑफ अगर ज़ीरो, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो एरे ऑफ ज़ीरो में क्या था स्टोर, एरे ऑफ ज़ीरो में फ़िलहाल टू है क्योंकि हमने ऑलरेडी असाइन कर रखा है, और यही हमारा मीन में भी है, मीन में। तो अब क्या होगा कि इसमें टू है तो अब कंपेयर करेगा if array of I, array of कितना है टू और मिनिमम में भी कितना है टू, तो two is less than two, नहीं ये तो हमारा स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा। तो जब फॉल्स हो गया तो यहाँ पे आएगा ही नहीं और इसका कोई एल्स क्लॉज नहीं है तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसी तरीके से यहाँ पे क्या है, एरे ऑफ आई टू है इज़ ग्रेटर देन मैक्स, और मैक्स में भी क्या है टू है, तो ये भी हमारा क्या हो गया फॉल्स हो गया, यानी कि मैक्स में भी टू है और यहाँ पे मीन में भी टू है। अब क्या होगा नेक्स्ट टाइम फिर जब लूप आया यहाँ पे तो आई वन हो गया, तो आई वन, वन ये ज़ीरो वन टू, तो अब वन हुआ तो सिक्स को कंपेयर करेगा, तो इफ़ एरे ऑफ आई यानी कि six is less than mean, minimum में कितना है टू है और इसमें कितना है six is less than two, false हो जाएगा, तो यानी कि इसमें कोई चेंज नहीं होगा। उसी तरीके से यहाँ पे क्या होगा, six is greater than max और मैक्स में क्या है टू है और यहाँ पे सिक्स इज यस ट्रू, तो यानी कि मैक्स में जो होगा पहले से क्या टू था तो ये सिक्स हो जाएगा। उसी तरीके से फिर यहाँ पे क्या है एट आया, eight is less than mean, no, लेकिन eight is, eight is greater than max, तो इसमें सिक्स एट आ जाएगा। तो इसी तरीके से जो हम मैंने अभी बताया था, जो सिंपल जो एग्जांपल हम देख रहे थे इस प्रोग्राम से, तो वही लॉजिक इंप्लीमेंट हुआ है। जब फाइनली जो ये लूप ख़त्म होगा तो यहाँ पे मैक्स और मीन में हम जो वैल्यू प्रिंट करा देंगे तो हमारा आउटपुट आ जाएगा। जो अब कोई भी एरे का इसमें जो सबसे <clears throat> ग्रेटर नंबर होगा वो और सबसे मिनिमम नंबर, तो ये हमारा हो गया।